ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਬਿਨੂ ਸ਼ਰਮਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ Tez Punjab News. ਜਿੱਦਾਂ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਵਰਗੀ ਫੀਲਡ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਖਰੀ ਫੀਲਡ ਹੈ, ਅਲੱਗ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਸਪੋਰਟਸ ਵਰਗੀ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਤਾਂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅਜਿਹੇ ਸ਼ੂਟਰ ਨੇ ਜੋ 16 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਸ ਫੀਲਡ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਧੀਆ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਸ਼ੂਟਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਅੰਕੁਸ਼ ਭਾਰਦਵਾਜ।
ਅੰਕੁਸ਼ ਭਾਰਦਵਾਜ।
ਅੰਕੁਸ਼ ਨਾਲ ਖਾਸ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਰਨੀ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਵੀ ਸਾਂਝੇ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਸਪੋਰਟਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵੱਧ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ, ਉਹ ਮਾਹੌਲ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ।
Thank you ma'am, thank you so much.
So Ankush, ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡੀ ਜਰਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ 16 ਸਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। Experience wise being a shooter Ki difference ਦੇਖਿਆ ਸਪੋਰਟਸ ਵਰਗੀ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ?
जब मैंने शुरू करी थी शूटिंग तो फैसिलिटीज़ बहुत कम थी, ना गाइडेंस थी ना फैसिलिटीज़ थी। तो जो आजकल जैसे बच्चे जो दो साल में आप देखते हो कि कॉमनवेल्थ में जीत रहे हैं, एशियन गेम्स में मेडल जीत रहे हैं, बच्चे ओलंपिक्स में जा रहे हैं, हमारे टाइम पे उस जर्नी में कम से कम हमें हमें खुद बोला जाता था कि उसमें छः से आठ साल आपको लगेंगे। बट अब इतनी एडवांस फैसिलिटीज़ हो चुकी हैं, गाइडेंस है, और जो जितने पुराने जो अच्छे प्लेयर्स हैं वो अब कोचिंग में आ रहे हैं, तो उससे काफ़ी गाइडेंस मिली है बच्चों को और नए बच्चे काफ़ी अच्छा कर रहे हैं, जो एक जो एक शॉर्ट टर्म में अच्छा कर रहे हैं। और हमारे टाइम में क्या था कि फैसिलिटीज़ इतनी नहीं थी, तो हमें बहुत कुछ पूछ पूछ के करना पड़ता था, तो बहुत अचीव करना बहुत मुश्किल था उस टाइम पे, बट अब बहुत आसान है।
ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਫੀਲਡ ਨੂੰ ਚੁਣਨ ਦਾ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀਕੂਲਰ ਰੀਜ਼ਨ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਪੋਰਟਸ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੇਕਰ ਨਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਪੈਸ਼ਨ ਤੇ ਇੱਕ ਇੰਟਰਸਟ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਦਾ।
एक्चुअली देखो, मेरा कोई ना तो फैमिली बैकग्राउंड है इस गेम में, और मैं जिमनास्टिक्स करता था पहले तो, और एनसीसी में मैंने गन चलाई थी, तो एनसीसी में कुछ इंसिडेंट ऐसे हुए कि मैं अच्छा करता था बट मेरी सिलेक्शन नहीं हुई, फाइनल सिलेक्शन। तो मेरे को ये था कि ये गेम मैं अच्छे अच्छा कर सकता हूँ। तो फिर एक हमारे जो प्रिंसिपल थे उनके बेटे मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं, वो शूटिंग करते थे, उन्होंने देखा कि आप शूटिंग कर सकते हो अच्छी, तो उन्होंने मेरे को इस फील्ड में लेके आए। तो मैंने देहरादून गया, फिर वहाँ पे ट्रेनिंग शुरू करी, तो फिर मैंने दो साल के अंदर इंटरनेशनल खेलना शुरू कर दिया था अपने शूटिंग करियर में।
ਤੇ ਅੰਕੁਸ਼, ਸਟਰਗਲ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਕਰਨੀ ਪਈ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਟਰਗਲ ਹਰ ਇੱਕ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਸਪੋਰਟਸ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਹੈ।
स्ट्रगल देखो जी, स्ट्रगल के बिना तो कुछ भी अचीव नहीं कर सकते आप। और मेरा हमेशा से एक ही वो रहा है मोटो कि मेरे को सिर्फ कोई भी चीज़ मेहनत करनी है, और और जो जैसे जिसकी गाइडेंस मिली मेरे को टाइम टू टाइम, और जो कोचेज़ ने मुझे गाइड किया, तो मेरे को मेरे को हंड्रेड परसेंट ब्लाइंड ट्रस्ट रहता था कि जो वो बोल रहे हैं वो मेरे को फॉलो करना है। तो मैंने स्ट्रगल तो बहुत करी, जैसे जर्नी में अप डाउन आज तक, मतलब मेरी सोलह साल की जर्नी में बहुत अप आए, बहुत डाउन आए, बट मैं हमेशा इसलिए कि शूटिंग करना मेरा पैशन है, मेरे को पसंद है, तो मैं हमेशा से इसी वजह से मैं शूटिंग करता रहता हूँ।
ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਹਰ ਸਪੋਰਟਸ ਫੀਲਡ ਤੋਂ, ਕੋਈ ਵੀ ਫੀਲਡ ਹੈ, ਕੁਝ ਨਾ ਕੁਝ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਫੀਲਡ ਤੋਂ ਕੀ ਸਿੱਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ?
देखो, बहुत से जो इंटरनेशनल प्लेयर्स हैं ना, एक है निकोलो कैम्परिनी, मतलब इटली का प्लेयर है वो, उसने एक बात बोली थी कि अगर मेडिटेशन की कोई गेम होती तो वो शूटिंग है।
कि अगर मेडिटेशन, जैसे हम मेडिटेशन करते हैं तो उस गेम, अगर मेडिटेशन को किसी गेम का रूप दे दिया जाए ना तो वो शूटिंग है। तो ये सच में इतना आपको मेंटली फिजिकली आपको इतना स्टेबल कर देती है कि एक शूटिंग एक मतलब एक लाइफस्टाइल है। जैसे हम बोलते हैं ना कि आपको काम रहना चाहिए, कुछ भी सिचुएशंस आपकी लाइफ में ऐसे हो जाएं जो आपके अगेंस्ट हैं तो भी आपको काम रहना चाहिए। तो शूटिंग में ऐसा ही है इस फील्ड में। जैसे हमने मतलब कई बार ऐसा लगता है कि एक मैच के बीच में जब आपने दो सीरीज़ बहुत अच्छी चला ली, आपको लगता है आप तो वर्ल्ड के टॉप पे हो, अगली सीरीज़ आप डाउन करते हो तो आपको लगता है कि नहीं आप बिल्कुल कहीं भी नहीं हो। तो उस उस सिचुएशन में आपको रिएक्ट करना कैसे करना है, कितना काम रह के करना है, ऐसा ही सेम लाइफ में है। तो shooting is kind of lifestyle.
ਤੇ ਜਦੋਂ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਚੈਲੰਜ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਸੇਫਟੀ ਦਾ ਵੀ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨਸ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ।
हाँ देखो, जब आप शूटिंग रेंज में एंट्री करते हो ना, कहीं किसी भी रेंज पे आप सबसे पहले जाते हो तो वहाँ पे एक बोर्ड लगा होता है सेफ्टी इंस्ट्रक्शंस। वो सबसे पहली चीज़ है, because shooting में रीटेक नहीं है। जो गोली है वो चल गई तो चल गई, और गोली आराम से जान ले सकती है। तो इसलिए सबसे पहले वहाँ सेफ्टी रूल सिखाए जाते हैं कि आपकी गन कभी भी, एक तो गन को कभी खाली नहीं समझा जाता, और साथ में ही कभी भी हम बैरल किसी की तरफ नहीं करते, चाहे गन खाली भी है तो हम किसी के भी सामने बैरल नहीं करते, हमेशा गन को सिर्फ सेफ डायरेक्शन में रखा जाता है। ये सबसे पहली चीज़ शूटिंग में सिखाई जाती है।
ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਵੈਸੇ ਸੇਫ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫੀਲਡ ਹੁੰਦੀ, ਕਿ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸੇਫ ਫੀਲਡ ਹੈ ਕੋਈ? ਕਈ ਵਾਰ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹੇ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕੁਛ ਸ਼ੂਟਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਗੋਲੀ ਵੀ ਮਾਰੀ ਹੈ, ਕਈਆਂ ਦੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਾਨ ਵੀ ਚਲੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਸੇਫ ਫੀਲਡ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨ ਸੋਚਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਸੇਫਟੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪੈਸ਼ਨ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਫਸਟ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ ਉਹਦੀ ਪੈਸ਼ਨ ਹੈ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ।
देखो, सबसे मेन चीज़ जैसे कि कुछ कुछ देखो मेंटली आप डिस्टर्ब हो तो आप किसी गन क्या अलग अलग तरीके हैं जो लोग सुसाइड में यूज़ करते हैं, बट शूटिंग सच में शूटिंग मेंटली इतना काम कर देती है आपको। और जनरली भी जैसे हम किसी रेंजेस पे जाते हैं जो वहाँ पे हमसे सर्टिफिकेट लिया जाता है कि आप मेंटली एंड फिजिकली और फिट, मतलब बेसिकली मेंटल फिट के लिए आपका, क्योंकि जो मेंटली फिट नहीं होगा उसकी वो ऐसी हरकत कर सकता है, बट जो मेंटली फिट होगा मैं नहीं मानता कि वो ऐसी कुछ भी करेगा।
ਤੇ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਹੁਣ ਸਰਕਾਰਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਨਾ ਸਪੋਰਟਸ ਫੀਲਡ ਲਈ ਸਰਕਾਰ ਕੁਝ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਨਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਆਈ, ਚੰਨੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਸਪੋਰਟਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀਜ਼ ਨੇ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਸਪੋਰਟਸ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਵੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਫੈਮਿਲੀ ਤੋਂ ਵੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਪਲਾਨ ਆਊਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ?
देखो जी, जैसे अभी जो नए स्पोर्ट्स मिनिस्टर बने हैं और अभी जितना भी है, क्योंकि अब जैसे स्पोर्ट्स फील्ड में जैसे कई जॉब्स दी जाती हैं तो यहाँ पे क्या कर दिए, हाँ स्पोर्ट्स कोटा की जो जॉब्स हैं, अब इन्होंने पता क्या कर दिया कि आप जैसे पहले क्या लगते थे इसको सब इंस्पेक्टर लगा दो, हाँ इसको चलो एडमिनिस्ट्रेशन में लगा दो, अब प्लेयर डिसाइड करता है कि उसको किस फील्ड में जाना है।
ਸਪੋਰਟਸ ਕੋਟਾ।
कई बार जैसे शूटिंग जैसी गेम में क्या है कि पढ़े लिखे एथलीट्स बहुत हैं, मतलब वो उनकी एजुकेशन लेवल, उनकी क्वालिफिकेशंस बहुत हाई होती हैं, because वो साथ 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 करते हैं, because ये मेंटल गेम है। और जैसे शायद और गेम्स में इतना नहीं कर पाते because उनको शायद टाइम भी ज़्यादा डिवोट करना पड़ता है और फिजिकल एफिशिएंसी उसमें ज़्यादा है। बट तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि इस गेम में हाई क्वालिफिकेशंस हैं, तो तो इसीलिए उन्होंने अब डिसाइड किया कि वो according to qualifications, according to the player वो जॉब्स देंगे। काफ़ी पहले से मेरे को लगता है काफ़ी बेटर कर रही है गवर्नमेंट, पैसा भी दे रही है, फैसिलिटीज़ भी दे रही है।
तो काफ़ी बेटर है पहले से।
ਤੇ ਸਪੋਰਟਸ ਵਿੱਚ ਜਾਣ ਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਦਾ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਡਰੀਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਤਾਂ ਅਮੀਰ ਜ਼ਿਆਦੇ ਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਸਪੋਰਟਸ ਫੀਲਡ 'ਚ। ਜੇਕਰ ਮਿਡਲ ਕਲਾਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇੰਨੀ ਰਿਕੁਆਇਰਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਕੀ ਕਰਨ? ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਮਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਸਪੋਰਟਸ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ।
देखिए, सबसे पहली चीज़ जो मैं कहूँगा कि पैशन आपका है, ठीक है, और अगर आप अपने पैशन को फॉलो करते हो ना, तो इस दुनिया में देखो, मैं कहूँगा अच्छे लोग नहीं, बुरे लोग हैं तो अच्छे लोग भी बहुत हैं। तो जैसे हमारी रेंज पे भी, मतलब हम भी पूरे हैंड टू माउथ हैं, ऐसा नहीं कि हम बहुत ज़्यादा इससे इनकम है या कुछ है, तो लेकिन हम भी जो पैशनेबल लोग हैं ना, जिनके अंदर बहुत पैशन है शूटिंग का, वो आते हैं हमारे पास, शूटिंग करते हैं, फ्री में करते हैं, तो हम उनको सपोर्ट करते हैं। Because मेरे को, मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ तो मेरे को भी बहुत से लोगों ने सपोर्ट किया, मतलब मेरे दोस्तों ने जो बड़े थे या जो अच्छे प्लेयर्स थे, उन्होंने मेरे को कोचिंग में, फैसिलिटीज़ में बहुत सपोर्ट किया।
ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਸਤੀ ਅਜਿਹਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਮਾਇਨੇ ਰੱਖਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ। ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਦੋਸਤ ਜਿਹਨੂੰ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਤੇ ਦੋਸਤੀ ਦੀ ਰੀਅਲ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਮਹੱਤਵ, ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਕੀ ਹੈਗੀ ਹੈ?
देखो, दोस्ती तो एक सबसे सबसे बड़ा रिश्ता होगा I think, वो माँ बाप के बाद का जो रिश्ता है, या जो, because वही चीज़ें हैं जो आपको लाइफ में पैशनेट भी करते हैं और बिगाड़ भी सकते हैं। तो मेरे को मतलब टच वुड हमेशा बहुत अच्छे दोस्त मिले हैं। एक मेरा दोस्त यहीं Punjab से है, जितेश कौशल, अभी वो सब सब इंस्पेक्टर है वो Punjab पुलिस में, वो है। एक अंजुम है, वो भी Punjab पुलिस में सब इंस्पेक्टर है। तो मुझे ऐसे दोस्त मिले, महाराष्ट्र की है राही, मतलब जितने भी टॉप प्लेयर्स हैं मेरे, वो बहुत अच्छे दोस्त हैं, because आप उस फील्ड में रहे हो तो उन्होंने मेरे को हमेशा सपोर्ट किया है। अब जैसे मेरे को बीच में इंजरी हो गई थी, तो इंजरी के टाइम पे कि उन्होंने वो बेस्ट डॉक्टर्स के साथ मेरी अपॉइंटमेंट्स की, या जो भी वो बेस्ट कर सकते थे, जिस जिसके बस का जो था। तो मैं बॉम्बे गया था, तो वहाँ पे मतलब मैंने देख, उन्होंने बोला डॉक्टर ने कि सर्जरी होएगी, तो मैं काफ़ी दुखी हो गया कि यार मतलब, और उन्होंने पैसे भी काफ़ी बताए, तेरह चौदह लाख रुपए बताए सर्जरी के, तो शायद मेरे लिए इतने अफोर्डेबल नहीं था। तो मैंने उसे फ़ोन किया, मैं रोने लग गया अपने दोस्त के सामने। वो कहता कोई बात नहीं, तू वापस आ जा, हम साथ में चलेंगे और तेरा ऑपरेशन कराएंगे। तो जब हम मैं वापस आया तो उन्होंने समझाया कि सर्जरी is not good. तो हमने दूसरा वे देखा, फिर फिजियोथेरेपी के थ्रू या <clears throat> और भी जितनी जैसे देसी जैसे होता है मसाज, उसके थ्रू भी हमने, फिर मैंने धीरे धीरे उसको टाइम लगा, बट <clears throat> मैंने उसको ठीक कर लिया।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇੰਜਰੀ ਚਾਹੇ ਬੜੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਛੋਟੀ ਹੋਵੇ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਕਰੀਅਰ 'ਚ ਅਟਕਲ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਰੋੜਾ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ।
बिल्कुल, जैसे ना जब हम छोटे थे तो हम देखते थे कि जैसे सचिन को इंजरी होगी, या क्रिकेट देखते थे, या और किसी गेम में, जैसे मैं टेनिस में फॉलो करता हूँ राफेल नडाल को, तो मैंने देखा कि उसको इंजरी होगी, बट जब मेरे को इंजरी हुई ना, मैंने देखा कि ये दुनिया की सबसे बेकार चीज़ अगर कोई है ना स्पोर्ट्स पर्सन के लिए, तो इंजरी है वो। क्योंकि इंजरी आपका करियर बिल्कुल, जैसे आप टॉप पे हो और वो छोटी सी गलती और आप बिल्कुल ज़ीरो पे, क्योंकि मेंटली तो आप कर सकते हो, बट जब आप फिजिकली ही अलाउड नहीं हो उस चीज़ को करने के लिए, तो आप कैसे कर सकते हो। तो ये सबसे बड़ी रुकावट अगर किसी एथलीट की ज़िंदगी में है तो इंजरी है। इसलिए हमेशा मतलब आपको अपना वर्कआउट और अपनी ट्रेनिंग्स हमेशा इतने ध्यान से करनी चाहिए कि आप, और बड़े टूर्नामेंट से पहले खासकर, कि आप बिल्कुल भी इंजर्ड ना हो।
ਤੇ ਅੰਕੁਸ਼, ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨਸ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਫੀਲਡ ਨੂੰ ਕਿਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਦੇਖਦੇ ਹੋ?
देखिए, मेरी एक्सपेक्टेशंस ये हैं कि अब मैंने जैसे अब तीन चार साल मैंने रिकवरी में लगा दी है इंजरी की, अब मैंने दोबारा से शुरू किया है। तो अभी हमारे नेशनल्स हैं जो अभी दिसंबर, नवंबर में है, अठारह नवंबर से, तो उसकी प्रिपरेशन मैं कर रहा हूँ। उसके बाद फिर हमारे सिलेक्शन ट्रायल्स होते हैं वर्ल्ड कप्स के, तो मैं होपफुली अपने आप को इंडियन टीम में देखना चाहूँगा अगले साल।
ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆਪਣੇ ਆਡੀਅੰਸ ਤੇ ਫੈਨਸ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ?
अ, मैं यही कहूँगा कि एक एक स्पोर्ट्स पर्सन की लाइफ में अप एंड डाउन्स बहुत होते हैं, बिकॉज़ आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि हमेशा वो जीतेगा, बट वो अपने पैशन को कैसे भी फॉलो करता रहे, उसके लिए हमें दूसरों की सपोर्ट की ज़रूरत होती है, चाहे वो फिज़िकली सपोर्ट हो, चाहे वो मेंटल सपोर्ट हो, मॉरल सपोर्ट हो उन लोगों की। तो हमेशा आप जो भी आपके फेवरेट प्लेयर्स हैं उनमें हमेशा आप बिलीव करते रहें, तो यही सबसे बड़ा मैसेज होगा मेरा।
ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਸ਼ੂਟਰ ਅੰਕੁਸ਼ ਭਾਰਦਵਾਜ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਪੋਰਟਸ ਵਰਗੀ ਫੀਲਡ ਬਹੁਤ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹਾਰਡ ਵਰਕ ਕਰੋ ਪਰ ਸ਼ਾਰਟਕਟ ਸਕਸੈਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਭੱਜੋ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਹਾਰਮਫੁਲ ਹੁੰਦੀ। ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਪੋਰਟਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ 'ਚ ਕਾਫੀ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਆ ਗਈ। ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ੂਟਰਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ੂਟਰਸ ਕਈ ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਮੈਂਟਸ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਵਰਗੀ ਫੀਲਡ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਪੋਰਟਸ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਰਟਕਟ ਸਕਸੈਸ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਕਰੋ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੰਗਾ ਖੇਡੋ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਡੈਡੀਕੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਖੇਡੋ। ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਦੋਸਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਦੋਸਤੀ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਜਿਸ ਨੂੰ ਮਾਂ ਬਾਪ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵਧੀਆ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ, ਵਧੀਆ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ ਦੇਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਬਣੇ ਰਹੋ Tez Punjab News ਨਾਲ।